Hi hello everyone I am Vishal Joshi आपका प्यारा विजय सर। आज हम बात करेंगे कि केमिस्ट्री के अंदर इनऑर्गेनिक में सबसे इंपॉर्टेंट टॉपिक्स कौन से हैं JEE Mains के लिए दोस्तों। तो सबसे पहले केमिकल बॉन्डिंग है, बहुत इंपॉर्टेंट टॉपिक है, इसमें से हर साल सवाल आते हैं और स्पेशली इसके अंदर मॉलिक्यूलर ऑर्बिटल थ्योरी को आप देख करके ज़रूर जाएँ। एमओटी में से हर साल एक सवाल पक्का आता है। Coordination chemistry second important chapter, इसमें अगर आपको ध्यान देना है तो आप देख सकते हैं सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट होता है इसमें सीएफटी। लगभग चार सवाल आते हैं कोऑर्डिनेशन में से, इसमें दो सवाल सीएफटी के पक्का होते हैं, एक आइसोमेरिज्म का होता है और एक या तो सिनर्जिक बॉन्डिंग में से आएगा या नॉमेनक्लेचर में से आएगा। तो आप इस टॉपिक्स को अच्छे से करके जाइएगा। इसके बाद अगर हम देखते हैं मेटलर्जी, तो जनरली मेटलर्जी का ट्रेंड देखा गया है कि आपका एलिंघम डायग्राम में से कॉपर, आयरन, एल्यूमिनियम, इनमें से बहुत ज़्यादा सवाल आते हैं और सबसे ज़्यादा फेवरेट है गोल्ड और सिल्वर। ये सब में से एक एक सवाल हर बार ट्रेंड करते हुए कभी ना कभी आ जाता है, तो ज़रूर देख कर जाइएगा। अगर हो सके तो मेटलर्जी पूरी देख लीजिएगा। इसके बाद पी ब्लॉक की बात करते हैं। जनरली पी ब्लॉक में से सवाल आता है तो आप एनसीईआरटी से पूरा का पूरा पी ब्लॉक अच्छे से याद कर जाइए। एनसीईआरटी के अलावा आपको एक्स्ट्रा कुछ करने की ज़रूरत नहीं है पी ब्लॉक में, because JEE Mains में जो सवाल आते हैं वो स्ट्रेट फॉरवर्ड JEE Mains के एनसीईआरटी से होते हैं, ठीक है। इसके बाद जो आपके सवाल आएगा वो आएगा आपका एस ब्लॉक से। एस ब्लॉक के अंदर मैं आपसे रिक्वेस्ट करूंगा कि दो रिएक्शन इंपॉर्टेंट होती है, एक रिएक्शन विद ऑक्सीजन और एक रिएक्शन विद लिक्विड अमोनिया। यहाँ दोस्तों लिक्विड अमोनिया वाली रिएक्शन सबसे इंपॉर्टेंट होती है, अगर आप इसको ध्यान से देख के जाएंगे तो आप ज़रूर एस ब्लॉक का सवाल सही कर सकते हैं और एंजाइटी भी दूर कर सकते हैं। इसके बाद डी ब्लॉक की बात करते हैं तो डी ब्लॉक के अंदर प्रिपरेशन जरूर देख के जाइएगा। K two C R two seven और के एम एन ओ फोर और के टू एम एन ओ फोर, इनकी प्रिपरेशन ज़रूर आती है, अच्छे से याद कीजिएगा। प्लस ट्रेंड्स जैसे लेंथेनाइड कॉन्ट्रैक्शन वगैरह, ये ट्रेंड्स आप अच्छे से याद करके जाइएगा। हाइड्रोजन इस कंपाउंड, यहाँ दोस्तों बिल्कुल मत भूलिएगा, एनसीईआरटी से याद कर लेना पूरा का पूरा। इसमें मेन पार्ट जो आता है वो आपका हार्डनेस आता है, एच टू टू होती है और हाइड्राइड्स, इन तीनों को ज़रूर से याद करके जाइएगा, एक एक लाइन अच्छे से याद करी होनी चाहिए आपकी, ठीक है। इसके बाद मैं बोलूँगा एनवायरमेंटल केमिस्ट्री पूरी एनसीईआरटी से अच्छे से याद कर लीजिएगा, क्योंकि एनवायरमेंटल केमिस्ट्री का हर साल एक सवाल पक्का आता है और इस साल दोस्तों जेईई एडवांस में भी जुड़ गया है, इसलिए एनवायरमेंटल केमिस्ट्री आपके लिए बहुत इंपॉर्टेंट हो गया है। क्वालिटेटिव एनालिसिस की बात करें तो जनरली JEE Mains में इसके सवाल बहुत कम आते हैं, इसलिए अगर आपके पास टाइम है तो आप पढ़ के जाइएगा, अगर नहीं है तो आप इसे छोड़ सकते हैं, ठीक है। तो I hope मैंने सारे ही टॉपिक्स इसमें कवर करने की कोशिश की है। फिर भी अगर कोई टॉपिक छूट जाए तो आप उसे पढ़ के जाइएगा, आप रिस्क मत लीजिए। ये टॉपिक तभी आपको पढ़ के जाने जब आपका एक बार रिवीजन हो जाए अच्छे से, या फिर आपके पास समय की कमी हो और आप में डर बैठ गया हो, एंजाइटी हो, तो आप इन टॉपिक्स को ज़रूर कर लें, आपके डर और एंजाइटी दूर हो जाएगी। श्योर शॉर्ट आपके करीब करीब दस में से आप ये मान के चलिए सात से आठ सवाल ज़रूर सही हो जाएंगे।